नमस्कार, Hindipedia में एक बार फिर से आप सभी का अभिनंदन। आइए आज हम सब सीखते हैं संदेश लेखन। प्रस्तुत वीडियो में हम आपको संदेश लेखन के बारे में बता रहे हैं। हम आपको बताएंगे संदेश लेखन क्या होते हैं, संदेश लेखन के प्रकार कौन-कौन से हैं, संदेश लेखन के समय किन-किन बातों का ध्यान रखें और संदेश लेखन का प्रारूप व कुछ उदाहरण बताएंगे। हम आशा करते हैं कि हमारा यह लेख आपकी संदेश लेखन से संबंधित सभी कठिनाइयों को समाप्त करने में सहायक सिद्ध होगा। तो परिचय इस तरह से होगा। संदेश लेखन उन लेखों को कहते हैं जिसमें शुभकामना, पर्व अथवा त्योहारों एवं विशेष अवसरों पर संदेश दिए जाते हैं। यह प्रायः लेखन कौशल में पाँच अंकों का पूछा जाता रहा है। इस प्रश्न में आपको विकल्प भी दिए जाते हैं और आपको अपनी इच्छा से कोई भी एक विकल्प चुनकर लिखना होता है। इसको लिखने की शब्द सीमा तीस से चालीस शब्दों में ही होती है। लेखन से संबंधित एवं साहित्य से संबंधित वीडियो को आपको हम देते रहते हैं। आप इस तरह के अपडेट पाने के लिए Hindipedia चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। क्या होता है संदेश लेखन? संदेश शब्द की उत्पत्ति संस्कृत भाषा से मानी जाती है, जिसका अर्थ है खबर प्राप्त करना या समाचार प्राप्त करना। संदेश एक ऐसा साधन है जिसके द्वारा जानकारी को किसी व्यक्ति विशेष या किसी समूह द्वारा किसी दूसरे व्यक्ति विशेष को, समूहों को भेजा जा सकता है। संदेश के दो रूप होते हैं, लिखित और मौखिक, सुखद और दुखद, व्यक्तिगत और सामूहिक। संदेश को किसी भी काल में लिखा जा सकता है, वह चाहे भूतकाल हो, चाहे वर्तमान काल हो, चाहे भविष्य काल हो। इसी तरह से वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहेगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आइए पढ़ते हैं संदेश लेखन के प्रकार। तो संदेश लेखन का प्रकार क्या है? संदेश लेखन के कई प्रकार होते हैं। कुछ महत्वपूर्ण संदेश लेखन के प्रकार निम्नलिखित हैं। जैसे पहला प्रकार आप मान सकते हैं शुभकामना संदेश। शुभकामना संदेश उन संदेशों को कहते हैं जो मुख्य रूप से किसी व्यक्ति के जन्मदिन, सालगिरह, विद्यार्थियों को उनकी परीक्षा में सफलता प्राप्त करने में, कर्मचारियों के पदोन्नत होने पर भेजे जाते हैं। कहने का अभिप्राय यह है कि शुभकामना संदेश में वे संदेश होते हैं जिनके, जिन्हें किसी खुशी के अवसर पर किसी व्यक्ति को शुभाशीष या मंगल कामना देने के लिए लिखा जाता है। पर्व एवं त्योहार से संदेश। पर्व त्योहार से संबंधित संदेश आते हैं जिन्हें विशेष पर्व एवं त्योहारों के वक्त लोग को एक दूसरे को भेजे जाते हैं। इन संदेशों में दीपावली, होली, क्रिसमस, स्वतंत्रता दिवस के विशेष अवसरों पर दिए जाने वाले संदेश शामिल हैं। कहने का तात्पर्य है कि पर्वों व त्योहारों पर किसी व्यक्ति को दी जाने वाली शुभकामना इन संदेशों के अंतर्गत आते हैं। इसी तरह शोक संदेश, शोक संदेश के अंतर्गत वे संदेश आते हैं जिनमें कोई दुखद समाचार जानकारी लिखी जाती है। इस तरह के संदेश किसी व्यक्ति की पुण्यतिथि या मृत्यु पर लोगों को भेजे जाते हैं। किसी भी तरह की दुर्घटना की जानकारी भी शोक संदेश के द्वारा दी जाती है। व्यक्तिगत संदेश, व्यक्तिगत संदेश में वे संदेश आते हैं जिनमें कोई जानकारी केवल उनके अपने नज़दीकी को, नज़दीकी व्यक्तियों को ही दी जाती है। इन संदेशों में परिजनों को बधाई व शुभकामना संदेश, कहीं जाने व आने का संदेश या किसी भी तरह का अन्य संदेश दिया जाता है। आइए देखते हैं सामाजिक संदेश। सामाजिक संदेश वे संदेश होते हैं जिसमें कोई ऐसी जानकारी लिखी जाती है किसी एक व्यक्ति की नहीं बल्कि समाज में रह रहे सभी व्यक्तियों से जुड़ी होती है। इन संदेशों में धार्मिक या सामाजिक कार्यक्रमों से जुड़े आयोजनों के संदर्भ में दिए जाने वाले संदेश शामिल होते हैं। इसके अलावा पर्यावरण दिवस पर संदेश, जल बचाओ संदेश, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ संदेश आदि अवसरों पर दिए जाने वाले महत्वपूर्ण संदेश सामाजिक संदेश कहे जा सकते हैं। मिश्रित संदेश, मिश्रित संदेश भी होते हैं। मिश्रित संदेश ऐसे संदेश होते हैं जो किसी विशेष आपदा या महामारी के समय दिए जाते हैं। जैसे इस समय कोरोना महामारी से संबंधित कोई जानकारी देने वाला संदेश, डेंगू मलेरिया आदि से संबंधित संदेश, बाढ़ से संदेश, भूकंप से संबंधित संदेश आदि, ये संदेश जुड़ा होता है। कोई संदेश इस तरह का हो तो वह मिश्रित संदेश के अंतर्गत आ सकता है। संदेश लेखन के समय किन बातों का रखें ध्यान। संदेश लेखन में हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? प्रथमतः संदेश को किसी सीमा रेखा जैसे बॉक्स या गोले के अंदर लिखा जाना चाहिए। संदेश के प्रारंभ में संदेश शब्द आवश्यक लिखना चाहिए, अवश्य लिखना चाहिए। उसके बाद दिनांक, समय आदि को लिखा जाता है। मुख्य विषय को जितना हो सके कम शब्दों में लिखना चाहिए। अंत में लिखने वाले का नाम अवश्य लिखना चाहिए।
शब्द सीमा तीस से चालीस चालीस शब्दों के बीच होनी चाहिए। तीस से चालीस शब्दों के बीच शब्दों की सीमा होनी चाहिए। आइए देखते हैं, विषयानुसार चित्रों का प्रयोग भी हो सकता है, शायरी, दोहे, श्लोक, कविताओं का प्रयोग भी कर सकते हैं। सरल व संक्षिप्त शब्दों में विषय के अनुसार लिखा जाना चाहिए। विषय के अनुसार संदेश को दूर सुंदर बनाने के लिए, विषय के अनुसार संदेश को सुंदर बनाने के लिए रंगों का भी प्रयोग किया जा सकता है। रंग भी आप भर सकते हैं। संदेश में केवल विषय वस्तु पर ध्यान देना आवश्यक होता है। संदेश लेखन का प्रारूप की बात करें तो संदेश लेखन के प्रारूप इस तरह आप बना सकते हैं। पहले संदेश लिखेंगे, जो संदेश रहेगा उसको लिखेंगे, फिर दिनांक डालेंगे, फिर समय डालेंगे, फिर संबोधन, किसको संबोधित कर रहे हैं ये डालेंगे। इस तरह से विषय यहाँ डाला गया है, इसमें वो संदेश लिखा जाएगा, लेखक का नाम अंत में आएगा। जैसे स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर देशवासियों के लिए संदेश लिखें तो यहाँ उसका उदाहरण हम दे रहे हैं कि यहाँ पर संदेश लिख दिया सबसे पहले, फिर दिनांक लिख दिया, फिर समय लिख दिया, फिर संबोधन किया कि समस्त देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। आइए स्वतंत्रता दिवस के शुभ अवसर पर हम सब मिलकर अपने देश को चहुमुखी विकास के मार्ग पर अग्रसर करने का दृढ़ संकल्प लेते हैं। इस तरह से यह संदेश प्रधानमंत्री जी ने दिया। तो इसी तरह से अगर दूसरे संदेश की बात करें, अनौपचारिक संदेश लेखन का प्रारूप जो है, अनौपचारिक जो पत्र होते हैं, संदेश, दिनांक, समय इसी क्रम में लिखेंगे, विषय भी डालेंगे, फिर विषय वस्तु लिखेंगे, पूरा विषय लिखेंगे और लिखने वाले का नाम भी लिखेंगे। जैसे इसका उदाहरण हम देख सकते हैं। इसके उदाहरण में सबसे पहले हम लिखेंगे संदेश। संदेश क्या होगा? माँ को एक संदेश, माँ को एक संदेश, फिर दिनांक, फिर समय, फिर माँ छोटी चाची जी घर पर आई थी, उन्हें आपसे कोई ज़रूरी बात करनी थी, आप अपने मायके गई हुई हैं, मैंने उन्हें बताया तो उन्होंने कहा कि आप जब भी आएँ उनसे मिलें, जब आप आएँ तो आप उनसे ज़रूर मिलिएगा। तो कौन लिखा है? जो लिखा है शिशुमन, उनका बेटा शिशुमन। इस तरह से संदेश लेखन के कुछ अन्य उदाहरण भी हम दे रहे हैं जिससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी और आप संदेश लेखन में हर समय अच्छे नंबर पाएंगे, पूरे अंक पाएंगे। इसी तरह से देखिए उदाहरण एक है, जन्मदिन के शुभ अवसर पर संदेश लिखें। तो जन्मदिन के शुभ अवसर पर जैसे संदेश लिखना है तो सबसे पहले विषय डालेंगे, फिर एक कोटेशन डालेंगे, तुम जियो हजारों साल, साल के दिन हो पचास हज़ार। इस तरह से दिनांक डालेंगे, समय डालेंगे। समय डालने के बाद प्रिय छोटे भाई, आपको आपके जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि वह आपको निरोग व लंबी आयु प्रदान करे और आप अपने जीवन में हर वो मुकाम हासिल करें जो आप चाहते हैं। तो यहाँ भी बेटा उनका कौन है? शिशुमन। इस तरह से उदाहरण दो की बात करें, अगर दूसरे उदाहरण पर चलें, दिवाली के शुभ अवसर पर मुख्यमंत्री द्वारा प्रदेशवासियों के लिए एक शुभकामना संदेश लिखें। तो शुभकामना संदेश यहाँ देना है, मुख्यमंत्री के द्वारा देना है प्रदेशवासियों के लिए। तो लिखेंगे विषय दिवाली के शुभ अवसर पर शुभकामना संदेश। तो दिवाली की रात आई है, खुशियों की सौगात लाई है, आज लग रहा है कुछ ऐसा जैसे सितारों की बारात आई है। इस तरह से दिनांक डालेंगे, समय लिखेंगे। आप सभी क्षेत्रवासियों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। इस दिवाली में माँ लक्ष्मी आप सभी के घरों में सुख समृद्धि, धन दौलत, वैभव, शांति लेकर आएँ। इस तरह से। और इसका नीचे लिखेंगे किसने लिखा है, मुख्यमंत्री। तो दोस्तों आज का विषय यहीं तक, अगले विषय में अगले बिंदु के साथ उपस्थित होंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।